आज की इस डिजिटल कक्षा में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम परवीन सुल्ताना है। मैं Hindi C R T K G B V Wargal Siddipet ज़िले से हूँ। प्रणाम बच्चों, आज हम नौवीं कक्षा का दसवां पाठ अमरवाणी, पाठ का नाम क्या है? అమర్ వాణి అంటే చిరస్మరమైన వాక్యములు లేదా అమరమైన వాక్యములు అని అర్థం। इस पाठ की विधा क्या है? कविता विधा है। तो आज का हमारा चर्चनीयांश क्या है यहाँ पर? कवि की जीवन परिचय है। कवि से संबंधित जो जीवन परिचय है उसके बारे में आज हम जानकारी प्राप्त करेंगे। तो बच्चों, आप पहले इस चित्र को देखिए और पहचानिए कि यह कौन है। यह कौन है? यह संत कबीरदास जी हैं। इनके बारे में हमने सातवीं कक्षा में कुछ जानकारी प्राप्त की हुई है और इनके कुछ दोहों को भी हमने सीखा है। तो इनके जीवन से संबंधित जानकारी और भी संक्षिप्त रूप में हम यहाँ पर जानेंगे। तो इनके जीवन से संबंधित मुख्य बिंदुओं पर अब हम प्रकाश डालेंगे। देखिए बच्चों, जीवन काल, शिक्षा, पालन पोषण, गुरु का नाम, काल, पत्नी का नाम, संतान, भाषा, कब भाषा शैली, रचनाएं, विशेषताएं। तो सर्वप्रथम हम देखेंगे कि इनके जीवन काल, जीवन काल कब है, इनके जीवन काल कब से कब तक माना जाता है। वैसे तो इनके जीवन काल से संबंधित कोई भी प्रामाणिकता ना होने के कारण विद्वानों में कई मतभेद हैं, परंतु हमारे पुस्तक के अनुसार इनका जन्म सन तेरह सौ अठानवे ईस्वी उत्तर प्रदेश राज्य वाराणसी जिले काशी में हुआ। ఈయన ఎప్పుడు జన్మించడం జరిగిందమ్మా? పదమూడు వందల తొంభై ఎనిమిదవ సంవత్సరము ఉత్తరప్రదేశ్ రాష్ట్రంలోని వారణాసి జిల్లా కాశీలో ఈయన జన్మించడం జరిగింది। और इनकी मृत्यु पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी మగహర్ మే హుయి. ఈయన ఎక్కడ ఎప్పుడు చనిపోవడం జరిగింది? పదిహేను వందల ఇరవై ఎనిమిదవ సంవత్సరంలో మగహర్లో ఈయన చనిపోవడము జరిగింది। यह पंद्रहवीं सदी के कवि माने जाते हैं। अगला बिंदु क्या है? शिक्षा। शैक्षिक रूप से अगर से देखें तो यह पढ़े लिखे नहीं थे। पालन पोषण, कहा जाता है कि यह एक विधवा ब्राह्मण स्त्री के कोख से जन्मे थे, जो लोगों के डर से लहरतारा नामक तट पर छोड़कर चली जाती हैं और वह बच्चा नीरू नीमा जुलाहा नीरू नीमा नामक जुलाहे दंपति को मिलते हैं। वह धार्मिक रूप से मुसलमान है, इसीलिए उन्होंने इस बच्चे का नाम कबीर रखा। అయితే ఇక్కడ చూడండి అమ్మా, ఈయన ఎవరికి పుట్టడం జరిగింది? ఒక విధవ బ్రాహ్మణురాలికి పుట్టారని చెప్పడం జరిగింది. అయితే ఆమె లోకుల భయానికి లహర్తార అనే ఒక నది ఒడ్డున తీసుకొని వచ్చి వదిలిపెట్టేసి వెళ్ళినప్పుడు నీరు నీమా అనే ఇద్దరు దంపతులకి ఈ లభించడము ఈయన లభించడం జరిగింది. అయితే ఈయన యొక్క పాలన పోషణ అనేది ఎవరు చేశారు? నీరు నీమా అనే దంపతులు చేయడం జరిగింది. వాళ్ళు ధార్మిక రూపంగా చూస్తే వాళ్ళు ముస్లిమ్స్. अगला बिंदु क्या है? गुरु का नाम। गुरु का नाम क्या है? कबीरदास जी के गुरु का नाम स्वामी रामानंद है। क्या है? स्वामी रामानंद है। कौन से युग के कवि माने जाते हैं? इन्हें हिंदी साहित्य के अनुसार भक्तिकालीन युग के निर्गुणोपासक ज्ञानाश्रयी शाखा के संत कवि के रूप में जाना जाता है। पत्नी का नाम लुई है। संतान, इनके दो संतान हैं, तो एक पुत्र है और एक पुत्री है। पुत्र का नाम कमाल है, पुत्री का नाम कमाली है। ఈయనకు ఇద్దరు సంతానాలు, కమాల్ అని పుత్రుని పేరు, కమాల్ అని పుత్రి యొక్క పేరు. भाषा शैली, इनकी भाषा शैली कैसी है? इनकी भाषा शैली साधु कड़ी और पंचमेल खिचड़ी कहा जाता है, क्योंकि यह घुमक्कड़ प्रवृत्ति के थे। यह देशाटन करते हुए जहाँ कहीं भी जाते अपने अनुभवों से वह वाणी करते तथा उस प्रांत की भाषा को अपनी वाणी में दर्शाते। అయితే ఈయన ఏంటిది, దేశాటన చేస్తూ ఎక్కడెక్కడైతే ఆయన వెళ్ళేవాళ్ళో ఆ స్థానానికి సంబంధించిన భాషను ఈయన యొక్క వాణిలో ఆయన చూపేవారు. ఉపయోగించడం వల్ల ఈయన యొక్క భాషను పంచమేల్ ఖిచడి అని కూడా చెప్పడం జరిగింది. अगला बिंदु क्या है? अगला बिंदु रचनाएं। तो इनकी रचनाओं के बारे में अगर हम देखें तो कबीरदास जी की वाणी का संग्रह बीजक ग्रंथ में संकलित है। इस बीजक ग्रंथ को पुनः तीन भागों में बांटा गया है। ఈయన యొక్క రచనలన్నీ దేంట్లో సం పొందుపరచడం జరిగిందంటే బీజక్ అనే గ్రంథంలో పొందుపరచడము జరిగింది. ఈ బీజక్ని మరలా మూడు భాగాలుగా విభజించడం జరిగింది. ఆ భాగాలు ఏంటివి? సాఖి, సబద్, రమైని. ఏంటివమ్మ? సాఖి, సబద్, రమైని. इनके कुछ दोहे सिखों के धार्मिक ग्रंथ गुरु ग्రంథ సాహిబ్ में भी సంకలిత है. ఈయన యొక్క కొన్ని దోహేలు ఏవైతే ఉన్నాయో సిక్కుల యొక్క పవిత్ర గ్రంథమైన గురు గ్రంథ సాహిబ్లో కూడా పొందుపరచడము జరిగింది. अगला बिंदु कौन सा है? अंतिम बिंदु विशेषताएं। विशेषता, इनकी क्या विशेषता है? यह निर्गुण भक्ति काव्य धारा के ज्ञान मार्गी शाखा के प्रमुख प्रवक्तक है और मानवता की भावना इनके रचनाओं में झलकती है। समाज सुधारक भी कहलाते हैं और तथा संत काव्य धारा के यह प्रमुख कवि के रूप में जाने जाते हैं। तो बच्चों, आज हम कबीरदास जी के जीवन परिचय से संबंधित जानकारी यहाँ पर प्राप्त की है। तो अच्छा बच्चों, अब अब हम अगले कक्षा में मिलेंगे। धन्यवाद।